आपके साथ शेयर करने वाली हूं ट्रू हेयर ओईल और हीटर का रिव्यू और साथ ही मैं आपको दिखाऊंगे इसका डेमो भी कि इसको कैसे यूज़ करने हैं सबको अतलिता होगा होज़ा के बहुत सारे पेंथे फीप्रीत काने यूज़ करते हैं का माते अटर्कित में लेक्वाट होका है क्योंकि यह deeply जब हम hot oil अपनी बालों में लगाते हैं तो वो deeply जाता है scalp के अंदर और roots को अच्छे से nourishment प्रोवाइड करता है जिससे हमारे बाल जो है उनका texture जो है वो अच्छा होता है बट ग्यास पे oil को मतलब गरम करना कभी वो excess heat हो जाता है और फिर कर टोरी पकड़ते हाथ भी कभी कभी जल जाता है तो उन सब का solution है यह ultimate solution है true hair का heater जिसमें oil जितना गरम होना चाहिए उतने temperature पे गरम होता है और कभी हाथवा जलने की भी problem नहीं होती तो चलिए हम प्रोडक्ट को कर लेते हैं कुछ ऐसे cardboard की packaging में आता है यह oil है और यहां पर यह heater है और यहां पर यह light लगी हुई है यह electricity पे चलता है आपको इसको बोर्ड में connect करना होगा फिर switch on करना होगा और यह जो light है वो अपने आप जब heat oil हो जाता है हमारा oil जो heat हो जाता है तो यह अपने आप बंद हो जाता है तो जितने temperature पर उसको heat होना चाहिए उतना ही temperature इसमें लगता है उसके पादी खुद ओफ हो जाता है इसके साथ एक manual आया है कि इसको कैसे use करना है सारी details यहां पर लिखी हुई है कि कैसे इसको use करना है ठीक है और कैसे clean करना है इसको कभी भी पानी से नहीं दो ना एक सूखे नहीं है consistency कुछ ऐसी है और oil ऐसा है ठीक है बहुत हलका oil है ज्यादा थिक oil नहीं है बहुत liquidy सा oil है और इसका texture इस टाइप का है कुछ और smell भी अच्छी है इसकी आगरवेदिक सी natural सी smell आती है ठीक है यहां पर इस oil के सारे ingredients लिखे हुए कि इसमें कौन-कौन से ingredients है ठीक है आ 110 ml की quantity आती है 349 रुपीज इसका प्राइस है और तीन साल की आपको सेल्फ लाइफ मिलती है और यह जो हीटर है वो इस तरह के लिड के साथ आता है तो चलिए मैं आपको इसका टैमो दिखा देती हूं कि इसको कैसे यूज करने है फर्सली आपको जितना required है उतना oil आप इस ठीक है और इसे board में attach कर देना है इस तरह से आपको board में लगाना है और switch को on कर देना है तो यह जो red light है यहाँ पर जल जाएगी जिससे आपको पता चलेगा कि machine अभी on है और चल रही है जब यह red light off हो जाएगी तब आपको switch को बंद करना है और इसको निकाल लेना है और उस कर देते हूं और इसे मैं यहां से निकाल लेते हूं तो यह मारा heat जो है वो oil हो चुका है इसको आपको हाथ पे से पोर करना है और अच्छे से मसाज करना है तो एक चीज़ दिखा दू मैं आपको इस पेक इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है अगर आपको दुबारा heat करना है इसमें तो reuse करें आफटर 10 मिनट कम से कम 10 मिनट रहने दे उसके बाद ही यूज करें पांच मिनट लगते हैं इसमें गरम होने में ठीक है तो यह था इसका डेमू ओल भी इसका सही है मतलब इस पे लिखा है कि ग्रेंग वग्यरा नहीं होती और यहां पर इसके लिखा हुई आपको इसे कम से कम बेस्ट रिजर्ट के लिए 3 टाइम अपलाई करना है 3 महिने में ठीक है तो ही आपको बेस्ट रिजर्ट मिलेंगे और हीटर के लिए भी इंस्ट्रक्शन लिखे हुई है कि इसको ड्राय क्लॉस से ही क्लीन करें वाटर से बिलकुल भी क्लीन ना करें करें थैंक्स पूर वाचिंग